Hello guys, welcome to my channel PK commerce study. आज की इस वीडियो में मैं रिसर्च पेपर का बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेके आई हूँ। गाइस मैं बता दूँ, ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार रिपीट कर चुका है। तो क्वेश्चन है, साक्षात्कार से आप क्या समझते हैं? साक्षात्कार के गुण एवं दोष तथा साक्षात्कार की प्रक्रिया की व्याख्या करें। तो सबसे पहले मैं बता दूँ गाइस, वीडियो को केयरफुली अंत तक देखें ताकि आपके एग्ज़ाम में आए तो इसका आंसर बहुत ही आसानी से दे सके। तो सबसे पहले मैं साक्षात्कार को सरल शब्दों में बता दूँ कि साक्षात्कार से आशय यह है कि जब दो या दो से अधिक व्यक्तियों द्वारा किसी विशेष उद्देश्य से आमने सामने की गई बातचीत को साक्षात्कार कहा जाता है। जैसे जब कोई किसी व्यक्ति जब कोई व्यक्ति किसी कंपनी में जॉब करना चाहता है तो उसे कई प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ता है। विभिन्न प्रकार की प्रक्रियाएँ होती है, जैसे लिखित एग्ज़ाम देना पड़ता है, प्री मेंस क्लियर करना पड़ता है, उसके बाद जो अंतिम में आवेदक को साक्षात्कार के लिए बुलाया जाता है और कंपनी के सीनियर ऑफिसर्स के द्वारा आवेदक को प्रश्न पूछा जाता है और जब इस परीक्षा में पास हो जाता है तब ही कंपनी में सिलेक्शन होता है। इसे एक तरफ से मौखिक एग्ज़ाम भी कहा जाता है। इंटरव्यूअर और इंटरव्यूई के आपसी बातचीत को ही साक्षात्कार कहा जाता है। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं साक्षात्कार का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। साक्षात्कार से आशय यह है कि जब दो या दो से अधिक व्यक्तियों द्वारा किसी विशेष उद्देश्य से आमने सामने किया गया वार्तालाप को मौखिक प्रश्नावली कहते हैं, जिसमें हम किसी भी व्यक्ति के विचारों और प्रतिक्रियाओं के लिखने के बजाय उनके सम्मुख रहकर वार्तालाप करके प्राप्त कर सकते हैं। चलिए अब देखते हैं साक्षात्कार की परिभाषाएँ क्या हैं। पहला है पोलिन यंग के अनुसार, यानी पोलिन यंग का मानना है साक्षात्कार एक व्यवस्थित विधि मानी जा सकती है जिसके द्वारा यह व्यक्ति एक अपेक्षाकृत अजनबी के आंतरिक जीवन से न्यूनाधिक कल्पनात्मक रूप से प्रवेश करता है। दूसरी परिभाषा है सी ए मोजर के अनुसार, एक सर्वेक्षण साक्षात्कार साक्षात्कार तथा कर्ता तथा उत्तरदाता के मध्य एक वार्तालाप है जिसका उद्देश्य उत्तरदाता से निश्चित सूचना प्राप्त करना चाहता है, यानी इंटरव्यूअर के द्वारा इंटरव्यूई से बातचीत करके उसके बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहता है कि उसके अंदर क्या टैलेंट है।
तीसरी परिभाषा है एम एन वसु के अनुसार एक साक्षात्कार को कुछ विषयों को लेकर व्यक्तियों के आमने सामने का मिलन कहा जा सकता है। चलिए हम लोग देखते हैं साक्षात्कार का महत्व यानी लाभ। सामाजिक शोध अनुसंधान में साक्षात्कार पद्धति के महत्वपूर्ण स्थान है। गुड्डे एवं हार्ट के हार्ट ने इसके महत्वपूर्ण महत्व के संबंध में लिखा है। समकालीन अनुसंधान शोध के साक्षात्कार का अधिक महत्व हो गया है, क्योंकि वह गुणात्मक साक्षात्कार का फिर से मूल्यांकन है। एक अर्थ में साक्षात्कार वह आधारशिला है जिस पर कि अन्य सब तत्व टिके हैं, क्योंकि यह सामग्री संकलन का पक्ष है। सामाजिक शोध में साक्षात्कार का महत्व निम्न प्रकार है। तो चलिए देखते हैं क्या क्या प्रकार हैं। पहला है घटनाओं का अवलोकन। साक्षात्कार के द्वारा साक्षात्कारकर्ता को अवलोकन का अवसर प्राप्त होता है, जिससे वह साक्षात्कार के साथ साथ कई घटनाओं का अवलोकन भी कर सकता है। दोनों पद्धतियों से प्राप्त सामग्री ज़्यादा विश्वसनीय होता है। दूसरा है स्पष्टीकरण संभव। इसमें प्रत्येक प्रश्न और उत्तर की जाँच होती रहती है। पारस्परिक विचारों के आदान प्रदान के द्वारा समस्याओं और घटनाओं के स्पष्टीकरण में मदद करती है। दूसरा है ऐतिहासिक भावनात्मक पृष्ठभूमि का ज्ञान। इस पद्धति के द्वारा घटना का अध्ययन उसके ऐतिहासिक संदर्भ में किया जाता है। चौथा है अमूर्त घटनाओं का अध्ययन। सामाजिक पद्धति के द्वारा हम सामाजिक घटनाओं तक पहुँचाने का प्रयास करते हैं। इस पद्धति के द्वारा सामाजिक घटनाओं का अध्ययन आसानी से किया जा सकता है। पांचवा है सभी स्तर के लोगों को सूचना। साक्षात्कार पद्धति द्वारा सभी स्तर के लोगों से सूचनाएँ प्राप्त की जा सकती है। यदि श्रमिकों का अध्ययन करना है तो श्रमिकों से साक्षात्कार किया जा सकता है। यदि वेश्यावृत्ति का अध्ययन करना है तो वेश्यावृत्ति से साक्षात्कार किया जा सकता है। छठा है मर्म भेदक अध्ययन। अनेक घटनाएँ ऐसी होती है जिनका अध्ययन अवलोकन प्रणाली के द्वारा किया जाता है।
आठवां है लचीली पद्धति। साक्षात्कार पद्धति एक लचीली पद्धति है जिसमें आवश्यकता अनुसार विषय वस्तु एवं साक्षात्कार संचालन में परिवर्तन किया जा सकता है। नौवां है बहुक्षेत्रीय सूचनाएँ प्राप्त करना। इस प्रणाली के विभिन्न सूचनाओं से जानकारी प्राप्त करने के लिए किसी भी क्षेत्र में अपनाया जा सकता है। एक ही साक्षात्कार से अनेक प्रकार की सूचनाएँ प्राप्त की जा सकती हैं। चलिए अब हम लोग देखते हैं साक्षात्कार की हानियाँ। साक्षात्कार करने से क्या क्या हानियाँ होती है। पहला है दोषपूर्ण स्मरण। इस प्रणाली का प्रमुख दोष यह है कि साक्षात्कार के समय ही सूचनाओं का लेखाबद्ध नहीं किया जाता है, परंतु इन सूचनाओं को लिखने का काम साक्षात्कार की समाप्ति के बाद ही किया जाता है। इसी बीच साक्षात्कारकर्ता अनेक बातों को भूल जाता है। ऐसी स्थिति में वह गलत सूचनाएँ लेखाबद्ध कर सकता है। इससे निष्कर्षों में त्रुटि पैदा हो सकती है। दूसरी हानियाँ हैं गलत सूचनाओं की प्राप्ति की संभावना। अनेक बातें ऐसी होती है जिसको व्यक्ति दूसरे के समक्ष प्रकट करने में संकोच करता है। साक्षात्कार प्रणाली में साक्षात्कारकर्ता सूचनादाता के प्रमुख उपस्थित रहता है, अतः संकोचवश अनेक बातें सूचनादाता छिपा लेता है। तीसरी हानियाँ है हीनता की भावना। इस प्रणाली का एक दोष यह भी है कि साक्षात्कारकर्ता अपने को कुछ हीन समझता है। साक्षात्कार लेने के लिए साक्षात्कारकर्ता को अनेक व्यक्तियों के पास जाना पड़ता है और इस प्रक्रिया में विभिन्न व्यक्ति उससे भिन्न तरह का व्यवहार करते हैं। इस कारण उसमें हीन भावना का विकास हो जाता है। चौथी हानियाँ हैं पृथक सामाजिक पृष्ठभूमि। साक्षात्कारकर्ता भी समाज का एक अभिन्न अंग होता है। वह भी अपने समाज की मान्यताओं, धारणाओं एवं विश्वासों आदि से प्रभावित होता है। यदि सूचनादाता की सामाजिक पृष्ठभूमि साक्षात्कारकर्ता की सामाजिक पृष्ठभूमि से अलग है तो दोनों के व्यक्तित्व आदर्श असमान होते हैं। वे सामाजिक मूल्यांकन में भी विभिन्न दृष्टिकोण रखते हैं। सामाजिक स्थितियों के बारे में दोनों की अलग अलग मान्यताएँ होती है। पांचवा हानि है व्यक्तिगत पक्षपात। इस पद्धति में व्यक्तिगत पक्षपात के समावेश होने संभावना रहती है। इस पद्धति में सारा वर्णन स्वतंत्र होता है और साथ ही विस्तृत भी। अतः साक्षात्कारकर्ता जो सूचना प्राप्त करता है वह पक्षपात रहित नहीं हो सकती है। इसके व्यक्तिगत विचार भी उसमें सम्मिलित होते हैं।
साक्षात्कार की छठी हानियाँ हैं अनावश्यक विस्तार। इस प्रणाली का एक दोष यह भी है कि इसमें सूचनादाता को प्रश्नों का उत्तर देने की पूर्ण स्वतंत्रता रहती है, अतः वह पूर्ण विस्तार के साथ उत्तर देता है, जिसका अधिकांश भाग अनुसंधान की दृष्टि से इस प्रणाली का एक दोष यह भी है कि इसमें सूचनादाता को प्रश्नों का उत्तर देने में पूर्ण स्वतंत्रता रहती है। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद है यह क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गया। ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तर पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।